प्रेंचाइजियों ने कई पुराने खिलाडियों को रिटेन किया तो वहीं कई नए खिलाडियों को टीम में शामिल किया इस बीच 10 साल तक मुंबई इंडियन्स का हिस्सा रहे टीम इंडिया के अनुभवी गेन बाज हरबजन सिंग यानि के हमारे भजी को चनई सूपक किंग ने अपनी टीम में शामिल किया इसको लेकर CSK के CEO ने एक बड़ा खुलासा किया है आईए जानते हैं उन्होंने क्या कहा गौर तलब है कि साल 2018 के इस निलामी में CSK ने हरबजन सिंग को 2 करोड में खरीदा हरबजन IPL की शुरुआज से लेकर अब तक मुंबई इंडियन्स टीम का हिस्सा थे CSK में वापसी और धोनी के साथ खेलने को लेकर उन दोनों के फैंस में काफी खुशी है इस सम्वन में CSK के CEO के सी विश्वनातन ने Times of India के साथ बास्टीत में कहा हरबजन के सेलेक्शन में धोनी का बहुत बड़ा योगदान है उन्होंने IPL की नीलामी में हरबजन सिंग को टीम में शामिल करने को लेकर मैनेजमेंट से बात की CSK ने हरबजन के बारे में दिल्चस्पी दिखाई लेकिन उतना इंटरस अश्वन के बारे में मैनेजमेंट ने नहीं दिखाई वहीं उन्होंने केदार जादव की सेलेक्शन को लेकर कहा जादव CSK के लिए इस सीजन में सबसे महेंगे खिला रही हैं इसके लिए मैनेजमेंट पूरी तरह से सहमत था जादव की बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों योगिता को देखकर मैनेजमेंट ने नीलामी में इनका चुनाव किया हमें जो टीन मिला है इसको लेकर हम काफी खुश हैं आपको बता दे कि चैनल सूपर किंग्स ने MS धोनी, सुरेश रहना, रवींद जडेजा को रीटेन किया है इसके साथ ही टीम में ड्रेविन ब्रावो, फैफडू प्लेसिस जैसे स्टार खिलारी शामिल है हरबजिन सिंग ने IPL में 136 मैचों में 127 रन लिये हैं नोंने 2017 के IPL मैच में 11 मैच खेलते हुए 8 विकेट जटके थे सब्सक्राइब कीजे हमारा चैनल लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूस के लिए